हरे कृष्ण मित्रों, मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। Atique Ahmed, Ashraf Ahmed और योगी जी, इन तीनों का नाम आज पूरे हिंदुस्तान में बड़े जोर शोर से चल रहा है और ये ट्रेंडिंग भी चल रहा है। जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के अंदर तीन हत्याएं, जिसमें कि दो, मैं कहूँगा दो हत्याएं और एक एनकाउंटर हुआ है, उससे योगी जी की जो छवि बहुत ही, मैं कहूँगा कि फायर ब्रांड मुख्यमंत्री तो वो पहले से ही थे, लेकिन आज जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हिंदुस्तान में यदि कोई नेता है तो वो योगी आदित्यनाथ जी हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि योगी आदित्यनाथ जी के कौन से ग्रह नक्षत्र दशा गोचर चल रही है जिसकी वजह से वो इतने पॉपुलर हो चुके हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर योगी जी की जो जन्म कुंडली है वो क्या कहती है। दोस्तों, जैसा कि इन दिनों खबरों में हम देख रहे हैं और सभी चैनल्स पूरे उत्तर प्रदेश की जिस प्रकार से माफिया गैंग की सफाई हो रही है, उससे बहुत सारे लोग खुशी भी इजहार कर रहे हैं और कुछ लोग उससे परेशान भी नजर आ रहे हैं। लेकिन ये जो माफिया गैंग उत्तर प्रदेश से साफ हो रहा है, ऐसे कौन से ग्रह नक्षत्र हैं योगी जी के जो उनके द्वारा इस माफिया गैंग की सफाई करवा रहे हैं। यदि हम बात करें योगी जी की जन्म कुंडली के बारे में तो 5 जून 1972 12 बजे उनका जन्म हुआ गढ़वाल के अंदर। सिंह लगन की उनकी जन्म कुंडली बनती है और ketu की महादशा जनवरी 2024 तक रहने वाली है। मैंने योगी जी की जन्म कुंडली के बारे में कई बार चर्चा की और आप देखेंगे कि यदि हमारे चैनल पर जाएंगे, मैंने सबसे पहले कहना शुरू किया था कि योगी जी आने वाले समय में देश के प्रधानमंत्री बनेंगे और जिस प्रकार से उनका 5 साल का पहला कार्यकाल हुआ, उसके आधार पर प्रदेश की जनता ने उनको दूसरी बार भी प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने का मौका दिया। अब 2024 के अंदर लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और पूरी हिंदुस्तान के अंदर भारतीय जनता पार्टी की ओर से नरेंद्र मोदी जी के बाद जो सबसे ताकतवर, सबसे योग्य मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जो माना गया है, योगी जी को माना गया है और उनको प्रधानमंत्री के लिए लाने के सभी प्रकार से मैं कहूँगा कि जो भी प्रयोग हो सकते हैं या जो भी यत्न हो सकते हैं, जो भी कोशिश या प्रयास हो सकते हैं, वो किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर Atique Ahmed, Ashraf Ahmed और असद अहमद, इनकी जो बैकग्राउंड रही है, जिस प्रकार से इन्होंने उत्तर प्रदेश के अंदर राज चलाया और योगी जी ने अपनी, मैं कहूँगा कि जो विधानसभा में सपा के जो लीडर हैं अखिलेश यादव जी, उनके प्रश्न का जवाब देते हुए कहा था कि Atique Ahmed और उनका जो पूरा गैंग है वो समाजवादी पार्टी से पोषित है, उन्हीं की सत्ता में माफिया गैंग सबसे ज़्यादा फला फूला है। और योगी जी ने यहाँ तक कहा कि प्रदेश के अंदर जितने भी माफिया या जो गैंग चल रहे हैं उसको वो मिट्टी में मिला देंगे। और इसका जो परिणाम बहुत जल्दी, जैसे ही उन्होंने विधानसभा के अंदर ये बात कही, कुछ ही दिनों बाद राजू पाल की हत्या के मामले में थी और उसके बाद ही असद अहमद का एनकाउंटर कर दिया जाता है। अभी तक उसको मैं कहूँगा कि पूरी तरह से ये खबर लोगों तक पहुँच दी और ये मामला ठंडा होता, दूसरे दिन ही Atique Ahmed और Ashraf Ahmed की भी सरेआम कुछ लोगों ने पुलिस की कस्टडी में हत्या कर दी। प्रश्न यह उठता है, जब कोर्ट से सारी चीजें उनको सजा हो चुकी थी, उनके ऊपर केस चल रहा था, तो हत्या किसने की? ऐसा माना जा रहा है कि सपा को Atique Ahmed से डर था, कहीं Atique Ahmed उनके राज ना खोलते। दूसरी ओर यह भी माना जा रहा है कि कुछ ही समय पहले Atique Ahmed के आईएसआई से संबंध होने के भी कुछ सबूत मिले थे। ऐसा माना जाता था कि ड्रोन से जो आईएसआई हथियार गिराता था उनको माफिया Atique Ahmed खरीदता था और फिर अपने गैंग में उनको बांटकर इस्तेमाल करवाता था। देश के गृह मंत्रालय ने इसको बड़ा सीरियसली लिया। लोगों में यह भी एक शंका बनी हुई है कि कहीं यह हत्या भारतीय जनता पार्टी ने ही तो नहीं कराई। तीसरी बात जो मुझे लगता है, जिस प्रकार के योगी जी के ग्रह अभी जो चल रहे हैं, जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, योगी जी इतनी बड़ी गलती तो नहीं करेंगे। हाँ, क्योंकि ketu की महादशा उनकी चल रही है, तो वो किसी भी प्रकार की आतंक, माफियागिरी, गुंडागर्दी, बदमाशी, दहशतगर्दी, इनको समाप्त करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। और क्योंकि योगी जी के जो ग्रह अभी चल रहे हैं, ketu की जो ग्रह महादशा उनकी चल रही है, बहुत ही उनको मैं कहूँगा कि पूरे दुनिया में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कर देगी और देश की जनता पूरे जोश खरोश से आज उनको प्रधानमंत्री बनाने के लिए मैं कहूँगा कि प्रयास कर रही है और उनके नाम के नारे लगा रही है। तो यह भी एक शक जाता है कहीं यह हत्या योगी जी ने तो ही नहीं करा दी। लेकिन दोस्तों, एक और इसमें पहलू नजर आता है, वो है कि जिस प्रकार से Atique Ahmed के सामने ही वो बहुत वर्षों से जेल में बंद था, उसका भाई Ashraf Ahmed भी जेल में बंद था, उसके दोनों बेटे जेल में बंद थे और असद जो अहमद है वो राजूपाल हत्याकांड में दर दर भटक रहा था, मैं कहूँ छुपता हुआ घूम रहा था। जब उसका एनकाउंटर कर दिया गया तो Atique Ahmed को ऐसा लगा कि उसका पूरा जो माफिया है, उसका जो राज है, वो अब समाप्त हो गया है और उसकी भी हत्या कभी भी की जा सकती है। यही डर उसके दिमाग में बैठा हुआ था और जिस प्रकार की उसकी बॉडी लैंग्वेज थी, जिस प्रकार से वो बात कर रहा था पत्रकारों से, यह साफ नजर आता था कि वो उसके अंदर काफ़ी डर बैठा हुआ है। मुझे ये भी लगता है कि जो, जो हमने वीडियोस देखी हैं उसमें ऐसा लगता है कि कहीं यह हत्या Atique Ahmed ने खुद अपने ही गुर्गों से तो नहीं करवा दी, क्योंकि आप देखेंगे जब वो पुलिस की गाड़ी से नीचे उतर रहे थे तो वो किसी को इशा, इशारा कर रहे थे। अब वो कौन व्यक्ति थे जिनको वो इशारा करके अपने ऊपर, अपने पास बुला रहे थे? और ये बड़ा स्वाभाविक भी लगता है जिस प्रकार से अतीक, अशरफ और उनकी पूरी फैमिली परेशान थी। ये मैं कहूँगा कि जो उनका जिस प्रकार प्रकार की गुंडागर्दी और उनको अब लग चुका था कि योगी के राज में उनको पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाएगा और उनको तड़पा तड़पा कर, उनको परेशान करके कानूनी तौर से जो भी हो सकता है उनको, मैं कहूँगा कि उनके ऊपर जो प्रेशर आ रहा था, ख़ास तौर से मानसिक प्रेशर आ रहा था, उससे वो परेशान हो चुका था Atique Ahmed. और उसने यह जो प्लानिंग की, आत्महत्या, मैं कहूँगा कि जो हत्या की प्लानिंग की, हो सकता है कि यह प्लानिंग उसने खुद ही की हो और उसने अपने गुर्गों से ही अपनी हत्या करवा ली हो, जिससे कि उसको एक ही बार में सारा जो भी झंझट चल रहा है या जो भी केस चल रहे हैं एक ही बार में समाप्त हो सके और इससे प्रदेश के अंदर योगी सरकार के खिलाफ माहौल बस बन सके, हिंदू मुस्लिम दंगे हों और जो 2024 का जो इलेक्शन होना है उसमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार ना बने, इस प्रकार की योजना हो सकती है। ऐसा मुझे योगी जी की जन्म कुंडली से और Atique Ahmed के बारे में जो मैंने निरीक्षण किया है, उसकी नाम के हिसाब से मैंने जो राशि के हिसाब से निकाला है, मुझे यही लगता है कि ये जो हत्या हुई है, हालांकि इसमें अभी जो जांच एजेंसीज हैं वो जांच करेंगी और जो भी चीज़ें सामने निकल कर आएंगी वो सब पता चलेगा। लेकिन मेरी जो भविष्यवाणी है, मेरा जन्म कुंडली के आधार पर, योगी जी की कुंडली के आधार पर, अमित शाह जी की जन्म कुंडली के आधार पर, मोदी जी की जन्म कुंडली के आधार पर मेरा जो आकलन है वो यही है कि यह जो मर्डर हुआ है इसमें कोई ना कोई ऐसा हाथ हो सकता है जिसको अपने राज खुलने का डर हो। और वो कौन लोग हो सकते हैं, कौन पार्टी हो सकती है, कौन सा देश हो सकता है, यह है अभी मैं कहूँगा कि अभी तो क्योंकि कुछ सामने नहीं आया, लेकिन मेरी जो भविष्यवाणी है या मैं मेरा जो आकलन है वो ये है कि इसमें हो सकता है कहीं ना कहीं ये Atique Ahmed के खुद के ही जो उनके गैंग के लोग हों या उनके जो मित्र हों, जिनके पास उनके गहरे राज हो और वो राज खुलने के डर से उनकी हत्या कराई गई है। दोस्तों, आपको यदि ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और अन्य मित्रों को भी शेयर करें। हरे कृष्णा।